हेलो एविवान माइनेम इज निवेश कस्यव तो इस वीडियो में हम बात करेंगे CSIS रेजिस्ट्रेशन के ऊपर और D.U.L.B. का जो cut-off होने वाला है इस बारी उसके ऊपर तो सबसे पहले बात करते हैं CSIS रेजिस्ट्रेशन के ऊपर तो आपको पता होगा जैसे कि 25 अपर से CSIS का जो रेजिस्ट्रेशन है वो स्टार्ट हो चुका है आप वहां पर जाके रेजिस्ट्र कर सकते हो और यह रेजिस्ट्रेशन फिलहाल PG courses के लिए है यानि कि post graduation courses के लिए इसमें की DLLB भी आता है तो ध्यान रहे यह अभी यूजी वालों के लिए स्टार्ट नहीं हुआ यूजी वाले के लिए शायद में से स्टार्ट हो तो 25 अपर से स्टार्ट हुआ और इसका कोई लास्ट अभी तक तो नहीं है तो आपके पास 20-25 डेस का टाइम तो होगा ही आप राम से रेजिस्ट्रेशन करो और कुछ लोगों का डाउट आता है कि like documents related जैसे इस यह का देना है या previous यह का देना है तो मैं आपको एक बार क्लियरेफाइग कर देता हूं कि especially जो OBC certificate है या फिर EWA certificate है या फिर migration का certificate है ठीक है या फिर degree आपकी है इन सब के regarding ज्यादा questions म मेरे पास आ रहे हैं तो मैं इसको क्लियर कर देता हूं suppose करो सबसे पहली बात तो यह कि अगर आपका जो certificate है तो आप notification जाके पढ़ो वहां पर दियागे करेंट टियर्स का तो current year's कहने के मतलब होता है if अगर आपके पास प्रिव्या यर का है यानि 2023 करtså أوð20पीय तो आपके पास होना ही चाहिए आपके पास 25 confirmation आपके पास 24 ऑप्वहाई से लेकर टेलिग्राम चैनल है, वहां से आप मैंने वहां पर डाल दिया, आप एक बार नोटिफिकेशन पढ़ दो, और उसी फॉर्मेट में आपका सर्टिफिकेट होना चाहिए, यह तो हो गया, अब हम बात करते हैं, माइगरेशन के ऊपर या फिर डिग्री सर्टिफिकेट या आप आपके पास माक्षिट है या नहीं उसके ऊपर, तो देखो गर आपके पास माइग्रेशन सर्टिफिकेट नहीं है, या आपका डिग्री नहीं है, या आपका माक्षिट नहीं है, तो आप अंडर्टेकिंग फाइल कर सकते हो, आपको टाइम मिलेगा, तो यह आपको करना अ आपके पास अभी हो ही ठीक लेकिन admission के दौरान जब आपके जब आपके अपका admission स्टार्ट होगा उस दौरान तक आपके पास होना चाहिए आपको produce करना पड़ेगा राइट तो यह हो गया CSIS registration के regarding करना होगा लाइक अगर आपने लल्ब के लिए सेलेक्ट किया है अगर आप पॉलिटिकल साइंस के लिए कर रहे हो आपने सपोस करो और किसी कोर्स जैसे English literature के लिए कर रहा हो तो उसके लिए आपको 200-200 हरे के लिए करना होगा सपोस्ट आपने दो किया तो आपको 500 पे करना होगा एक किया तो 200 करना होगा यह रेजिस्ट्रेशन फी है अब हम बात करते हैं डी उलल्ब कटफ के डिगाड़ी तो इसके मैंने पहले वी वीडियो बनाया था कि क्या कटफ ट्रेंड रहा है क्या रहने वाला है लेकिन फिर से मैं आपको एक देखो तो 60% of the paper अगर आप स्कोर करते हो तो आपका admission कहीं ने कहीं हो जा रहा है जैसे अगर प्रिविएस यह देखा जा तो 240 पे लोगों का selection हुआ था आव्ट फॉर हंड़ेड तो एड्मिशन तो 222 पे 225 पे भी हुआ था spot round में third round में लेकिन मैं first cutoff list की बात कर रहा हूं अगर first cutoff list में अगर आपको आना है तो आपको 60% above marks चाहिए होंगे एक safe zone के लिए हो सकता है कि 55-57% भी जाए लेकिन safe रहने के लिए आपको 60% लाना जरूरी है तो अगर आप 300 का 60% निकालते हो तो that is 180 marks तो अगर आपके 180 से उपर हैं like 180, 185, 190 marks और यह चंदल category की बात कर रह आगे कि OBC या फिर SC candidates से उनके कितने marks जा सकते हैं तो अगर आप general category से हो तो आपका 180 marks 185 भी है तो आपके high chances हैं कि आपका first cutoff list में नाम आ सकता है लेकिन 180 से अगर आप ऊपर हो तो sure shot आएगा 180, 185 ठीक है बहुत ज़्यादा fluctuate नहीं करेगा दो चार नमबर आगे पीछे हो स चल सकते हैं अगर आपका 170 है 175 तक marks है तो आपका जो है first round में first जो list आईगी उसमें आपका admission हो जाएगा अगेन हम बात करते हैं EWS को लेकर करके तो EWS का ज्यादा fluctuation नहीं होता है general से तो आप मान के चलो चली क्या होता ना कि जैसे जैसे first cutoff आएगी फिर second फिर third उस gradually क्या होता है decrease होता है marks starting में बहुत ज्यादा difference आपको देखने को नहीं मिलेगा लेकिन जैसे second cutoff हाएगा तो difference बढ़ जाता है suppose करो 180 गया है अगर general का तो 175 के round EWS का cutoff रहने वाला है तो इस तरह से fluctuate करता है तो आप 5 number आगे पीछे लेकर के चल सकते हो अगें हम बात करते हैं SEC candidate के regarding तो SEC का cutoff क्या होता है कि बहुत ज्यादा gap होता है general और SEC के बीच में तो अगर 180 गया है suppose करो कि general का तो मान के चलो 160 150 के around SEC candidate का cutoff हो सकता है तो उसके हिसाब से आप 1015 number ST का भी कम कर लो तो यह होता है तो जो major difference होता हो SEC और general के बीच में होता है और OBC और general के बीच में होता है लेकिन EWS और general के बीच में यह color चीज़ है तो बहुत लोग confused हो जाते हैं कि 180 CLC के लिए बोल दिया ऐसा नहीं है 180 is for your admission मतलब आपको LC1, LC2 किसी में भी admission मिल जाएगा लेकिन अगर आपको CLC में चाहिए admission first round में तो आपको 200 plus marks चाहिए होंगे चाहिए आप किसी भी category से हो especially general category and EWS category तो आपको जैसे cut-off जिस दिन release की जाएगी उस दिन मैं आपको बताओंगा कि second round यह third round में किस तरीके से fluctuate हो रहा है क्योंकि अभी हम एक rough idea ही लगा सकते है previous year trends के ऊपर और यह safe है 60% जो होता है safe score माना जाता है तो बाके अगर आपको कुछ doubt पूछना है बाके इस वीडियो में इतना ही thank you and have a nice day